हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे Modern History का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Second Anglo Mysore War, जो 1780 से स्टार्ट होकर 1784 तक चला। पिछली वीडियो में हमने फर्स्ट Anglo Mysore War को कवर किया था, जिसके अंत में Mysore और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच ट्रीटी ऑफ मद्रास साइन हुई थी। 1769 से 1780 के बीच मात्र 11 साल हैं। तो क्वेश्चन ये है कि इन 11 सालों में ऐसा क्या हुआ कि Mysore और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी फिर से आमने सामने आ गए। देखो, हुआ क्या कि Mysore और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी दोनों ने मिलकर ट्रीटी ऑफ मद्रास को साइन किया था और मद्रास की ट्रीटी में इन दोनों ने एग्री किया था कि जब इन दोनों में से किसी पर भी कोई फॉरेन अटैक होगा, यानी किसी दूसरे राज्य से अटैक होगा, तो ये दोनों एक दूसरे को मिलिट्री सपोर्ट देंगे। बट जब मराठाओं ने 1771 में Mysore पर अटैक किया और Hyder Ali ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से मदद मांगी, तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मदद देने से मना कर दिया। यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ट्रीटी ऑफ मद्रास को वॉयलेट किया। Mysore को मराठाओं का ये अटैक बहुत ही भारी पड़ा। हो सकता है कि Mysore इस बात के लिए प्रिपेयर्ड ही नहीं हो पाया कि उनको मराठाओं से अकेले लड़ना पड़ेगा। वो सोच रहे थे कि ब्रिटिशर्स आएंगे और साथ में लड़ेंगे, लेकिन ब्रिटिशर्स तो आए नहीं और मराठाओं ने बहुत ही बुरी हालत कर दी। मराठाओं ने Mysore की टेरिटरीज को कैप्चर कर लिया और अंत में Hyder Ali को मराठाओं को 36 लाख रुपए देने पड़े शांति समझौते के रूप में। इसकी वजह से Hyder Ali British East India Company से भयंकर नाराज़ था। But British East India Company यहाँ पर नहीं रुकी। उन्होंने Mysore की टेरिटरी माहे पर 1779 में अटैक कर दिया। तो ये थे वो दो बड़े कारण जिनकी वजह से Second Anglo Mysore War हुआ। अब एक बार मैप में देखते हैं कि माहे की लोकेशन क्या है। तो आप देख सकते हैं कि गोवा के साउथ से कन्याकुमारी तक जो कोस्ट लाइन है उस रीजन को मालाबार कोस्ट कहा जाता है और माहे इसी मालाबार कोस्ट में एक नेचुरल पोर्ट है जो उस समय Mysore का पार्ट हुआ करता था। और Hyder Ali के लिए भी माहे की एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस थी। उसने ये territory French East India Company को दे रखी थी और French East India Company Mahe port के ज़रिए Hyder Ali के लिए बाहर के देशों से एडवांस्ड आर्म्स एंड एम्यूनेशन मंगवाते थे। और इसके बदले Hyder Ali ने माहे की प्रोटेक्शन के लिए अपने ट्रूप्स भी डिप्लॉय किए हुए थे। बट क्वेश्चन ये है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने माहे पर अटैक क्यों किया? तो इसके कुछ ग्लोबल रीजंस हैं। अमेरिका में ब्रिटेन के खिलाफ रेवोल्यूशन चल रहा था, जिसे अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहा जाता है, और ये रेवोल्यूशन शुरू हो चुका था 1775 में ही। और इस रेवोल्यूशन में फ्रांस जो है वो ब्रिटेन के अगेंस्ट अमेरिकन रेवोल्यूशनरीज को सपोर्ट कर रहा था। इनफैक्ट 1778 में तो फ्रांस ने यूनाइटेड स्टेट्स को पूर्णतः रिकॉग्नाइज किया और उनके साथ ट्रीटी ऑफ अलायंस भी साइन कर ली। और इसी की वजह से 1778 में ही ब्रिटेन और फ्रांस में मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गए और इसी के चलते इंडिया में भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच टेंशन्स क्रिएट हो चुकी थी।
और फिर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंडिया में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के पोजीशंस पर अटैक करना शुरू कर दिया। जिन फ्रेंच टेरिटरीज पर अटैक किया गया था उनमें एक टेरिटरी माहे भी थी। तो हमने दोनों रीजंस को भी समझा और ये भी समझा कि ये अटैक क्यों हुआ था। अब Hyder Ali ने भी जंग की तैयारी करनी शुरू कर दी। उसने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ मराठा और हैदराबाद को अपनी तरफ मिला लिया। बट हमने देखा था कि Mysore और मराठा तो लगातार एक दूसरे पर अटैक करते रहते हैं, फिर मराठा जो है वो Mysore के साथ कैसे आ गए? इसका रीज़न है फर्स्ट एंग्लो मराठा वार। जी हाँ, मराठा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच भी 1775 में ही फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर शुरू हो चुकी थी और इसीलिए मराठा और Mysore दोनों की कॉमन दुश्मन थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, इसीलिए मराठा और Mysore ने हाथ मिला लिया। बट इसमें हैदराबाद का क्या फ़ायदा है, वो क्यों साथ आ गया? हमने पिछली वीडियो में देखा था कि निज़ाम की टेरिटरी नॉर्दर्न सरकार्स को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने उसकी इच्छा के बगैर हथिया लिया था। इसके अलावा Hyder Ali ने निज़ाम को प्रॉमिस किया था कि निज़ाम के दुश्मन और अरकोट के नवाब वल्लाजाह पर अटैक किया जाएगा और कैप्चर्ड टेरिटरी में निज़ाम को भी शेयर दिया जाएगा। तो इस तरह मराठा, Mysore और हैदराबाद एक साथ आ गए और दूसरी तरफ थे कार्नेटिक के नवाब वल्लाजा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। वल्लाजा को तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ही नवाब बनाया था, तो ऑब्वियसली उसको तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का साथ देना ही था। तो तैयारियां पूरी हो चुकी थी और अब बारी थी अटैक की। Hyder Ali ने जुलाई 1780 में अरकोट का घेराव कर लिया। यहाँ पर ये जो लाइट ब्लू डॉट्स देख रहे हैं ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं मराठा ट्रूप्स को, येलो डॉट्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं Mysore की आर्मी को और निज़ाम के ट्रूप्स लाइट ग्रीन कलर में दिख रहे हैं। इसके अलावा जो ये रेड डॉट है ये है Hyder Ali और पिंक डॉट है उसका बेटा टीपू। अरकोट के नवाब वल्लाजा ने जब देखा कि उसे चारों तरफ से घेर लिया गया है तो उसने अपने ally British East India Company से मदद मांगी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने वल्लाजा की मदद के लिए मद्रास में एक कंटिंजेंट तैयार की हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में, और दूसरी टुकड़ी तैयार की गई गुंटूर में जो कि नॉर्दर्न सरकार्स का पार्ट था, कर्नल विलियम बेली के नेतृत्व में। प्लान था कि ये दोनों ट्रूप्स कांजीवरम में मिलेंगे और फिर मिलकर Hyder Ali की आर्मी पर हमला कर देंगे। बट माइक टाइसन की एक कहावत है कि रिंग में आने से पहले तो सबका कुछ ना कुछ प्लान होता है, बट पहला मुक्का पड़ते ही सबका प्लान गायब हो जाता है। तो ऐसा ही हुआ। टीपू ने कर्नल बेले को कांजीवरम पहुंचने से पहले ही रोक लिया और जिस जगह पर रोका वो जगह थी पोलीलूर। यहाँ पर पोलीलूर का पहला बैटल हुआ। इंग्लिश आर्मी को यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा, बहुत ही मास मसेकर हुआ और कर्नल बेले ने तो सरेंडर कर दिया। इसके अलावा हेक्टर मुनरो की आर्मी पर Hyder Ali ने अटैक कर दिया और हेक्टर मुनरो की आर्मी को भागना पड़ा। वो भागकर वापस से मद्रास पहुंच गए। अब Hyder Ali के पास ऑप्शन था कि या तो वो मद्रास पर चढ़ाई कर दे या फिर वापस जाकर फिर से अरकोट का घेराव कर दे।
हिस्टोरियंस का मानना है कि Hyder Ali के पास ये अच्छा मौका था कि वो मद्रास को कैप्चर कर सकता था, बट Hyder Ali ने वापस जाकर अरकोट के घेराव को मजबूत करने का चुनाव किया। तभी खबर आई कि Mysore के मालाबार रीजन को ब्रिटिश आर्मी ने कैप्चर करना शुरू कर दिया है। आपको पता ही है कि मालाबार जो है वो यहाँ पे अरकोट से बहुत दूर है, तो ऐसे में टीपू को अरकोट से दूर मालाबार कोस्ट की तरफ जाना पड़ा। और इसी बीच बंगाल ने सर आयरे कूट के नेतृत्व में एक बड़ी फौज मद्रास भेज दी। सर आयरे कूट ने मद्रास पहुंचकर सबसे पहला काम ये किया कि अपनी डिप्लोमेटिक स्किल्स के ज़रिए मराठा और निज़ाम को Hyder Ali से अलग कर दिया। और फिर 1781 में Hyder Ali और सर आयरी कूट के बीच कई सारी जंग हुई। उनमें से तीन बड़ी battles, battle of Porto Novo, battle of Pollilur और बैटल ऑफ शोलिंगर में सर आयरी कूट ने Hyder Ali को हरा दिया। और फिर खबर आई दिसंबर 1782 में कि कैंसर से Hyder Ali की डेथ हो गई है और टीपू अब Tipu Sultan बन गए थे। तो Hyder Ali की डेथ के बाद लगभग एक और साल टीपू और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच इन बैटल्स में हार जीत का सिलसिला चलता रहा। Second Anglo Mysore War चले जा रहा था, कई साल हो चुके थे, कई सारी बैटल्स हो चुकी थी, सब कुछ हो रहा था, लेकिन कोई निष्कर्ष नहीं निकल रहा था। तो फिर मार्च 1784 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और Mysore के बीच पीस ट्रीटी साइन हुई। इस ट्रीटी का नाम है ट्रीटी ऑफ मैंगलोर। इस ट्रीटी के हिसाब से दोनों पक्षों ने जो भी एक दूसरे की टेरिटरी को कैप्चर किया था वो एक दूसरे को वापस करना था। तो इस तरह ट्रीटी ऑफ मैंगलोर के साथ Second Anglo Mysore War समाप्त हुआ। Bookstawa चैनल पर हिस्ट्री और INDIAN POLITY की बहुत सारी videos अवेलेबल हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। Modern History की प्लेलिस्ट में आपको ईस्ट इंडिया कंपनी के आने से इंडिया के आज़ाद होने तक की सभी videos मिल जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसी ही और videos को देखने के लिए Bookstawa चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching Bookstawa.